बड़ी खबर इस वक्त की पूर्व केंद्य मंत्री और कॉंगर्स के दिगज नेता जगदीश टाइटलर तमाम मुश्किलों में घिर गए हैं क्यूंकि 1984 के दंगे एक बार फिर से उनकी नीन उड़ाएंगे कॉंगर्स एता जगदीश टाइटलर के बारे में आज करकर दुमा कोट में ये कहा गया है कि CBI क्लोजर रिपोर्ट वापस ले दोबारा केस खोले फिर से जाँचो 1984 में भीर को उकसाने का आरोपन पर लगा था और जो लोग 1984 के दंगो के इंसाफ की जंग पिछले कई बरसों से 28 बरसों से लगातार लड़ रहे हैं उन लोगों ने कोट में ये अपील की थी कि CBI ने अपनी क्लोजर रिपोर्ट तो दे दी थी लेकिन काम पूरा नहीं किया था उनका ये आरोप था कि पक्षपात पूर्ण रवये की वज़े से फायदा हुआ जगदीश टाइटलर को उनका ये आरोप था कि जो तमाम चश्मदीद थे उनकी गवाही तक नहीं ली गए थी CBI की तरफ से और इसे गंभीर आरोपों के बीच करकर डुमा कोट ने यादेश दिया है कि CBI क्लोजर रिपोर्ट वापस ले केस फिर से खुले और दोबारा जाच हो आपने सुना 84 दंगे के ये लोग जो इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे हैं उन्होंने कोट के बाहर कहा कि हाँ देर बहुत हो चुकी है लेकिन इंसाफ की आस बाकी है हाला कि 28 बरसों के बाद अब फिर से केस की पूरी तफ्तीश चानवी नए से दे से होना नजाने और कितना वक्त लगेगा कई बार इंसाफ को लेकर कई सारे सवाल या निशान लगते हैं लेकिन फिर भी जो लोग इस लड़ाई को लड़ रहे हैं अब उनका भरुमसा एक बार फिर से जगा है क्योंकि करकर दुमा कोट ने आज ये कहा है कि CBI की क्लोजर रिपोर्ट वापस ली जाए दोबारा केस खुले फिर से जांच हो यानि जगदीश टाइटलर की भूमिका 1984 के दंगो में क्या थी इसकी जांच दोबारा होगी मुश्किले हैं उनकी बढ़ेंगी फिर से पूच इस टाइटलर ने लेकिन राह आसान नहीं है क्योंकि एक बार फिर से ये मामला उन्हें परिशान करने के लिए मुबाइस सामने खड़ा हो गया है एक नवंबर 1984 को हुई थी तीन लोगों की हत्या पूरा मामला जो जगदीश टाइटलर के खिलाफे मौम आपको बता रहे ह गुर्दवारा पुल बंगश इलाके में भड़की थी हिंसा और पुल बंगश इलाके में हिंसा भड़की थी टाइटलर पर हत्या में शामिल होने का आरूप भी लगाया गया था टाइटलर का मौके पर नहीं होने का दावा था उनका कहना था कि मैं मौके पर मौजूद ही नहीं था, 2009 में CBI ने अपनी तरह से क्लीन चिट दे कर क्लोशर रिपोर्ट दे दी थी, क्लीन चिट के साथ साथ उन्होंने रोना रोया था सबूतों के अभाव का और कहा था इसलिए उनके खिलाफ मामला नहीं चल सकता है, CBI के मुदाबिक गवाव बदलते रहे हैं अपने बयान और इसलिए उन्होंने क्लोशर रिपोर्ट इस मामले में दे रही थी, उसे चैलेंज किया, जो लोग 84 के दंगों का इंसाफ चाहते हैं, उन्होंने चैलेंज किया CBI की इस क्लोशर रिपोर्ट को, और उनकी जीत हुई है, कोट ने ये माना है कि केस चलना चाहिए तवाल खड़े होते हैं उसके कामकाच पर, कि आखिर इतने बरसों की तफ्तीश के बार, वो शुन्ने पर पहुँचे, लेकिन कोट का अपनी तरफ से ये मानना है कि उनके खिलाफ केस चलना चाहिए, परकर डुमा अदालत में ये याचिका डाली गई थी, अदालत में दो 2009 में क्लोजर रिपोर्ट सौपी थी, सी बी आई ने, एक बार फिर से सी बी आई ने यही कहा कोट में दलील के रूप में कि हमारे पास सबूत नहीं है, सीधे रू करते हैं पुनम शर्मा का हमारी से होगी, इस वक्त हमारे साथ जुड रही हैं करकर डुमा कोट के बाहर से, पुनम कम से कम उन लोगों के लिए जो 28 बरसों से इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे हैं, बहुत बड़ी जीत है यह, यह सवालों में खड़े करता है, सी बी आई के कामकाज को, उसकी तफ्तीश को, और कोट ने यह माना है कि केस चलना चाहिए उनके खलाफ, फिर से खुले बिल्कुल ठीक, आपने कहा क्योंकि तीन दशक का इंतजार बहुत लंबा होता इंसाफ के लिए, और आज कोट ने निचली अदालत के फैसले के खिलाफ, आज कहा है, कि टाइटलर के खिलाफ, इस मामले में केस जो है, वो री उपन होना चाहिए, सीधे तोर पर, अगर कहे तो ये बहुत बड़ी जीत है, उन लोगों के लिए, जो लगातार तीन दशक से अपने लोगों को खोलें का दर्ट तो जेली रहे हैं, साथ ही इंसाफ की लड़ाई भी लड़ रहे हैं, बहुत बड़ी जीत है उन लोगों के लिए, जिन्होंने अपने लोगों को खोने के बात भी इतनी हिम्मत दिखाई कि वो कोट के चहरी के लिए लगातार धके खाते हुए इस उमीद में यहां पहुंचे कि उन्हें कोट से तो इंसाफ पिलेगा भले ही सरकार से ना मिल पाया हो हमारे साथ पुलका साथ मौझूद है जो लंबी लड़ाई लड़ चुके है और एक वकील के तौर पर उन्होंने भी पेड़ितों के साथ बहुत लंबी लड़ाई लड़ी है किती बड़ी जीत आप मान रहे है आज पोट के जे आज बहुत बड़ी जीत है यह सिर्फ की इसी अजेन्सियां किसी प्लीटिकल फ्रश्र कें अंड Кे ऐसे ऐसे क्लीन चिट्ट देने लगें लिगेंगी तो कोटन को नहीं मानेगी इसी केस में सीवे आई का इसी के जौलान धर्थ आइक्टर ने कहा था कि चलांट फाइल करो चारशींट फायल करो टाइटल के केस्ट मगर सरकार के दबा के इंडरा के जे इसने ट्रेक्टर ने उसको नहीं माना और क्लीन चिट दे दी तीरे दोर पर कहें तो इतने लब्में इंतजार के बाद ही सही लेकिन ये महीना जो है वो 84 के दंगा पीड़ितों के लिए बहुत खास है क्योंकि 16 कारिक के बाद सज करनाली के लिए लीगल सिस्टम के लिए बहुत पॉर्टेंट है और बहुत नाजुक है देश के सभी नागर कों के लिए जो कहते हैं कि हम शांती से जीना चाहते हैं ना कि ऐसे पॉलिटीशनों के रहमो करम पर उनके लिए बहुत ज्यादा पॉर्टेंट है तांके इनको म बहुत बड़ी जीत तो है ही लोगों के लिए साथ ही एक उम्मीद ये भी बंदी है कि टाइटलर के खिलाफ तमाम जो CBI ने सबूत जुटाए थे ये कहते हुए कि जो भी इस मामले में गवा है उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता या फिर जो सबूत मिले है वो काफी नहीं है इतने reliable sources नहीं है जिन पर ये कहा जाए ये बहुत बड़ी जीत है आम लोगों की भी ना सिर्फ 84 दंगा पीडितों की भी और 84 दंगा पीडितों को ऐसा लगता है कि भले ही सरकार से उनका भरोसा उठ गया हो CBI से उनका भरोसा उठ गया हो लेकिन कोर्ट के सादेश के बाद आज उनका भरोसा कोर्ट पर दोबारा इस बात को लेकर हो गया है कि नियाय जरूर मिलेगा भले ही देश से मिले मिलकुल पुनम अगर फिर से फुलका सहाम मिले या कोई और वकील वहां पर मिले जो लोग मौजूद है वो मिले CBI के कामकाज को लेकर ही सवाल है क्योंकि उन्होंने 2009 में क्लोजर रिपोर्ट अपनी तरफ से दे दिया था अगर कोट की मानता है कि ऐसे कुछ गवा सबूत है जिन से आगे केस को ले जा सकता है कौन सी वो दलीले थी सबसे मजबूत दलीले जिसकी वज़र से CBI के कामकाज को एक तरह से खारिज करते हुए कोट ने कहा कि आप फिर से दुबारा जाच कीजे तेखिए जिसे टाइटलर वाले केस में उन लोगों को इस मामले में गवाह बनाया ही नहीं गया जो जिस वक्त दंगा हुआ था उसमें विटनेस बनना चाहते थे गवाह उन लोगों को बनाया गया जिन्होंने सीधे तोर पर कहा कि हाँ टाइटलर को उन्होंने वहाँ नहीं देखा या जो इस बात की तस्दीक कर रहे थे कि टाइटलर जो गुर्द्वारा पुल्वंगश पर तीन लोगों की हत्या की गई दंगे के दौरान वहाँ नहोकर इंद्रा गांधी के आवास पर थे इसको अप्रूव करने के लिए एक सीधी भी मुहया कराई गई कोर्ट में ये दिखाते हुए कि उस जौरान आर के धवन और अमीता बच्चन के साथ टाइटलर दिखाए गए थे लेकिन उस सीधी में कहीं ये मैंशन नहीं था कि कितने बज़े की ये घटना है तो ऐसे में है पीडितों की तरफ से जब ये पुनर विचार याची का दाखिल की गई तो इनी सब ग्राउंड्स पर की गई बीच में पीडितों की तरफ से ये सवाल भी उठाया गया कि इस मामले में क्यों आमीता बच्चन को भी एक विटनेस के तौर पर प्रोड़ पेश किया जाए अगर आपी तो आपको सबूत समेट कुछ नहीं पेश हुई है जहां तक जगदिश टैटलर की बात है लेकिन जब आप मोजी को 2002 के तंगू के लिए लगातार हमला करते हैं उसे माभूली मांगने को कहते हैं उसे तीवाती में को कहते हैं कुछ नैतिक जिमेदारी कॉंगर इसके आपने बहुत सारा इशारा दे चुके हैं किया जहां हम किसी को बख्षते नहीं हैं आप अच्छी तरह जाते हैं अगर गैर कानूनी काम हो और कानून ने कुछ कहा तो उसको बहुतो लागू हो गाई